कीनीशियन अप्रोच की बात करें तो कीन्स को मानने वाले जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो कीनीशियन अप्रोच के हैं, उनका कहना है कि too much savings in banks. Hello everyone, welcome to Plutus IAS. Guys, हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स की एक पास्ट ईयर क्वेश्चंस की सीरीज बना रहे हैं, जिसमें कि इकोनॉमिक्स ऑप्शनल में मैक्रो के पोर्शन में जो भी पास्ट ईयर के क्वेश्चंस आए हैं उनको डिस्कस कर रहे थे। आज 2014 में आया हुआ एक डायरेक्ट क्वेश्चन है paradox of thrift, उसको हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, शॉर्ट टॉपिक है। आज आप इसको देखिए, पूरा वीडियो समझिए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा, आप एंजॉय करेंगे। So let's get started. So guys, अब हम लोग बात करते हैं कि paradox of thrift एक्चुअली होता क्या है। तो देखिए, मैं आपको एक चीज बताता हूं that suppose अगर मैं इकोनॉमी में बात करूं, so we have got banks, मैं कमर्शियल बैंक्स की बात कर रहा हूं। Here we have households and here we have businesses और फर्म्स, राइट। तो होता क्या है कि हाउस होल्ड बैंक्स को अपने डिपॉजिट्स देते हैं, ठीक है, हाउस होल्ड्स बैंक में डिपॉजिट करते हैं और बैंक क्या करते हैं, बैंक बिजनेसेस को लोन्स देते हैं। बड़ा नॉर्मल प्रोसीजर है, यही होता है। यस, तो ये जो डिपॉजिट्स हैं जो कि हाउस होल्ड बैंक्स में कर रहे हैं, इनको हम सेविंग्स बोल सकते हैं, राइट। ये सेविंग्स हैं हाउस होल्ड की बैंक्स में, और बैंक्स इन्हीं सेविंग में CRR, SLR वगैरह को कट करके लोन दे देते हैं बिजनेसेस को, राइट। अब देखिए, यहां पर दो अप्रोचेस आते हैं, एक है क्लासिकल अप्रोच और एक है कीनीशियन अप्रोच, और इन्हीं अप्रोचेस की वजह से paradox, dissimilarity, opposite of thrift rise करता है। तो क्या है ये अप्रोचेस, जरा एक बार इनको देख लेते हैं, ठीक है। तो अगर मैं क्लासिकल्स की बात करूं तो क्लासिकल्स क्या कहते हैं? क्लासिकल्स कहते हैं कि जितनी ज्यादा सेविंग्स होंगी, more the savings in the bank better it is. क्यों? क्योंकि यही सेविंग्स जो है यही तो आपके लोन्स में कन्वर्ट होंगी। जितनी ज्यादा लोग हाउस होल्ड जो है वो बैंक में अपने डिपॉजिट्स करेगा यानी सेविंग करेगा, उतने ज्यादा बैंक लोन्स देंगे, और बैंक इनको लोन्स देते हैं बिजनेसेस को। तो ये बिजनेसेस क्या करेंगे, उतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे, है ना, सीधी सी बात है, ठीक। तो क्लासिकल्स के हिसाब से सेविंग्स are very good, जितनी हाई होंगी उतनी हाई इन्वेस्टमेंट होगी। Higher the level of savings, higher will be investment. बहुत सीधी सादी बात है, आपको समझ में भी आ गई होगी, ठीक है ना। लेकिन अब यहां पे एक प्रॉब्लम आ जाती है। क्या प्रॉब्लम है जिसको कीन्स ने एक्सप्लोर किया, उस चीज को हम लोग समझते हैं, कीनीशियन अप्रोच देखते हैं। ये तो क्लासिकल अप्रोच था। तो अगर हम कीन्स की बात करें, कीनीशियन अप्रोच की बात करें, तो कीन्स को मानने वाले जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो कीनीशियन अप्रोच के हैं, उनका कहना है कि too much savings in banks is not good. साफ साफ ये कहते हैं। क्लासिकल्स कह रहे थे too much savings is very good, investment will increase, but Keynesians कह रहे हैं that too much savings in banks is not good. और ऐसा ये क्यों कह रहे हैं तो जरा समझिएगा। इनका कहना है कि अगर आप इनकम की बात करो तो income is consumption plus savings, right. अब इनकम तो हमारी फिक्स्ड है, इनकम तो इंक्रीज नहीं करी है, ठीक है। आपने सेविंग्स इंक्रीज कर दी, अगर आपने सेविंग्स इंक्रीज करी तो क्या होगा, इनकम को फिक्स रखने के लिए कंजम्पशन डिक्लाइन कर जाएगा। और अगर कंजम्पशन डिक्लाइन कर गया तो क्या होगा, आप एग्रीगेट डिमांड जानते हैं, aggregate demand is equal to C plus I plus G. अभी मैं एक्सटर्नल इकोनॉमीज की बात ही नहीं कर रहा हूं। तो अगर मेरा कंजम्पशन डिक्लाइन कर गया तो इसकी वजह से मेरी एग्रीगेट डिमांड भी डिक्लाइन कर जाएगी। बोलिए, due to declination in consumption aggregate demand will also decrease. अब अगर एग्रीगेट डिमांड डिक्रीज कर गई तो क्या होगा, फर्म्स ने ऑलरेडी अपने गुड्स को मैन्युफैक्चर करके रखा है, ठीक है, फर्म्स के पास ऑलरेडी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं। अब फर्म्स उनको मार्केट में सेल करना चाहते हैं, लेकिन हुआ क्या, डिमांड ही कम हो गई, एग्रीगेट डिमांड मार्केट में कम हो गई। और क्योंकि एग्रीगेट डिमांड मार्केट में कम हो गई तो इसकी वजह से फर्म के गोडाउन में ये गुड्स इंक्रीज कर जाएंगे, अनप्लान्ड इन्वेंट्री ये इंक्रीज कर जाएगी। So due to this unplanned inventory ये इंक्रीज कर जाती है, ठीक है। और गाइस अगर अनप्लान्ड इन्वेंट्री इंक्रीज कर जाती है तो क्या होगा, पहले से ही ऑलरेडी जो गुड्स मैन्युफैक्चर किए थे वो सेल नहीं हुए हैं, तो अब फर्म्स नए गुड्स क्यों मैन्युफैक्चर करेंगी? Getting me?
इसकी वजह से अनप्लान्ड इन्वेंट्री इंक्रीज कर गई। और अब जब फर्म्स नए गुड्स मैन्युफैक्चर नहीं करेंगी तो वो इन्वेस्ट क्यों करेंगी? इन्वेस्टमेंट से ही तो कैपिटल परचेज किया जाता है, यानी कि मशीन्स वगैरह परचेज की जाती हैं, तो अब इन्वेस्ट ही नहीं करेंगी फर्म, इन्वेस्टमेंट डिक्लाइन कर जाएगा। So your firms will not invest या will investment will decline. ठीक है, हमारा इन्वेस्टमेंट क्या हो गया, ये कम हो गया। और अगर हमारा इन्वेस्टमेंट कम हो गया तो आप जरा बात को समझिएगा, ये मल्टीप्लायर इफेक्ट हो जाएगा। फर्म्स नई फैक्ट्रीज नहीं डाल रही हैं, फर्म्स नई मशीन नहीं ला रही हैं, नए गुड्स नहीं बना रही हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, नई जॉब अपॉर्चुनिटीज राइज नहीं करेंगी। इसकी वजह से क्या होगा, जो ऑलरेडी जॉब में हैं उनकी सैलरी या तो डिक्लाइन करेगी या उतनी ही रहेगी। ओवरऑल इकोनॉमी में क्या होगा, ग्रोथ के फैक्टर में फर्क आ जाएगा, इनकम वाई रिड्यूस हो जाएगा। This will lead to overall reduction in the income in the economy. ठीक है, इसीलिए कीन्स ने कहा that too much saving is not good for the economy. Okay, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, और क्यों नहीं गुड है, क्योंकि इससे हमारी इनकम डिक्रीज कर जाती है टू मच सेविंग से। ठीक है, और इसी को हम लोग paradox of thrift कहते हैं। बोलिए, बात समझ में आई? ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट को कीन्स ने ग्राफ से समझाया है, जरा हम लोग ग्राफ देख लेते हैं। ठीक है, वाई एक्सिस पे हम लोग सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट्स ले लेंगे, एक्स एक्सिस पे इनकम ले लेंगे। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, यहां पर हम जिस इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं वो प्लान्ड इन्वेस्टमेंट है। Okay, that is our planned investment. तो प्लान्ड इन्वेस्टमेंट में कोई चेंज नहीं आएगा, इसको I dash से रिप्रेजेंट करेंगे। I dash आप की क्या है, this is your planned investment. Government ने ऑलरेडी जो प्लान करके इन्वेस्टमेंट कर रखी है, सो it is constant, इसमें कोई चेंज नहीं है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग सेविंग्स की। तो हमें मालूम है y is equal to C plus S। Guys, अब मैं एक बात आपसे कहता हूं, अगर हमारा इनकम जीरो हो जाए, यानी कोई इनकम नहीं है, आप अर्न नहीं कर रहे हो, तो अगर इनकम जीरो हो गई फॉर y equals to 0, अगर आप अर्न नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि आप कंज्यूम नहीं करोगे। जिंदा रहने के लिए, टू स्टे अलाइव, आप कुछ ना कुछ तो कंजम्पशन करोगे, और अगर इनकम नहीं हो रही है तो आप अपनी सेविंग्स को यूज करोगे, जो ऑलरेडी आपने सेव कर रखा है उसको खर्च करेंगे कंजम्पशन के लिए। बोलिए, ठीक है ना। सो अगर ऐसा हो गया तो y is your 0, that means C plus S equals to 0, so consumption will be minus of savings. इसको ऐसे लिख लीजिए, consumption will be minus S, अपनी सेविंग्स यूज करेंगे, सेविंग्स रिड्यूस होने लगेगी, ठीक है, ओके। एंड गाइस, सेविंग्स किस पे डिपेंड करता है? सेविंग्स डिपेंड करता है डिस्पोजेबल इनकम पे। Saving is dependent on disposable income. मैं इसका फंक्शन लिख देता हूं, it is minus C plus 1 minus small c into Y D. यहां पे ये माइनस सी क्या है? इसको आप ऑटोनॉमस कंजम्पशन बोल सकते हो। ऑटोनॉमस कंजम्पशन क्या होता है? ये वो कंजम्पशन है जो आपको करना जरूरी है टू स्टे अलाइव। अर्निंग हो ना हो, आप इतना कंज्यूम करोगे ही करोगे टू स्टे अलाइव, ठीक है। और स्मॉल सी क्या है? This is your MPC, marginal propensity to consume. MPC is marginal propensity to consume. MPC क्या होता है? Marginal propensity to consume. मान लीजिए, मैं आपको ब्रीफ आउट करे दे रहा हूं बस, क्योंकि दूसरे वीडियोस में इस कॉन्सेप्ट को बता रखा है। आपकी इनकम अगर 100 रुपीज से इंक्रीज कर गई, ठीक है, तो इस 100 रुपीज में आपने कंजम्पशन कितना इंक्रीज किया, delta C divided by income जितने से इंक्रीज करी थी 100, ठीक है। मान लीजिए आपकी इनकम 100 रुपीज से इंक्रीज करी, आपने 60 रुपीज से कंजम्पशन और इंक्रीज कर दिया, तो 60 that is your delta C, change in consumption divided by 100, 0.6 आया, ये आपका एमपीसी हो गया। Propensity to consume and marginal, marginal means additional, जब इंक्रीज करी है। बात समझ में आई? बोलिए, ठीक। तो क्योंकि भले ही इनकम ना हो, सेविंग तो समझिएगा बात को, भले ही इनकम ना हो तब भी सेविंग को यूज किया जाएगा कंजम्पशन के लिए, क्योंकि जिंदा तो रहना है। इसलिए हमारा जो सेविंग कर्व है वो नेगेटिव वाई से स्टार्ट होगा, समथिंग लाइक this, ठीक है। मैं दूसरे कलर से बना देता हूं, ठीक, this is your saving and it is minus C, that is autonomous consumption, plus 1 minus C into YD. YD is what? YD is your disposable income. ठीक है, अब समझिए मैंने क्या कहा, सेविंग्स इंक्रीज करी है। ठीक है, देखते हैं। अब जरा एक बात और पहले देख लीजिए, जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है सेविंग और इन्वेस्टमेंट का, ये इक्विलिब्रियम को करस्पॉन्ड कर रहा है and this is representing equilibrium income in the economy along X axis, ये YE है। ठीक है, अब अगर आपकी सेविंग्स इंक्रीज कर गई तो क्या होगा, ये सेविंग कर्व अपवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। ठीक है ना, ये मान लीजिए S dash हो गया, और अब intersection of saving and investment यहां पर है, पीछे मूव कर गया, आप देख सकते हैं, and this is YE dash, यानी कि income in the economy reduce कर गई, पीछे की तरफ आ गई। और यही बात तो कीन्स ने कही थी आपसे कि इनकम रिड्यूस कर जाएगी, कम हो जाएगी। That is why too much saving is not good. Understood? This is called guys paradox of thrift. Clear? So I hope guys आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। छोटा सा कॉन्सेप्ट था, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था। ठीक है, हम लोग आगे भी ऐसे और मैं वीडियोस बनाता रहूँगा। आप कमेंट करिएगा, कोई भी चीज़ आपको चाहिए हो, किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए हो, कोशिश करूँगा और उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाऊँगा। ठीक है, thank you.